नमस्कार दोस्तों, मैं Pandey sir Lakshya Defence Academy Morar की तरफ से आज आपका पुनः स्वागत करता हूं। आज अपन बेटा बौद्ध धर्म का MCQ लेकर हाजिर हुए हैं। इससे पहले अपन ने बौद्ध धर्म के रिलेटेड बेसिक बताया था, पूरा थ्योरी बताई थी, ठीक है। अगर आप थ्योरी पढ़ेंगे तो आपको MCQ करने में बड़ी आसानी रहेगी, ठीक है। इसलिए थ्योरी ज़रूर पढ़ें, उसके बाद MCQ देखेंगे तो आपको मैक्सिमम MCQ क्वेश्चन आपको आएंगे, ठीक है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस यानी वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन अपन बौद्ध धर्म में लेकर चल रहे हैं। पहला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध का जन्म स्थान कहाँ है? तो आपने देखा होगा गौतम बुद्ध का जन्म स्थान कहाँ है। गौतम बुद्ध का आपको बेसिक में बताया था, गौतम बुद्ध का जन्म स्थान कहाँ है? लुम्बिनी, कपिल वस्तु के निकट नेपाल की तराई में गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था, ठीक है। और कब हुआ था ये भी मालूम होना चाहिए आपको, पाँच ईसा पूर्व में, ठीक है। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? गौतम बुद्ध के बचपन का नाम आपको मालूम होना चाहिए, क्या था? सिद्धार्थ था। वर्धमान किसके बचपन का नाम था? महावीर के बचपन का नाम था, ठीक है। महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया था। सारनाथ ऋषि पत्तनम में पांच ब्राह्मणों को दिया था, ठीक है। बुद्ध ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए थे? बुद्ध ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए थे? पाली भाषा में दिए थे। कौन सी भाषा में दिए थे बेटा? पाली भाषा में दिए थे। बौद्ध विश्वविद्यालय विक्रमशिला के संस्थापक कौन है? विक्रमशिला विश्वविद्यालय किसने बनवाया था? धर्मपाल ने बनवाया था। विक्रमशिला विश्वविद्यालय कहाँ है? बिहार में। ये भी याद होना चाहिए। विक्रमशिला विश्वविद्यालय कहाँ है बेटा? बिहार में। विक्रमशिला विश्वविद्यालय कहाँ है? बिहार में है। किसने बनवाया था? धर्मपाल ने बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, बौद्ध धर्म की प्रथम संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? बौद्ध धर्म की प्रथम संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? आपको मालूम होना चाहिए। बौद्ध धर्म की प्रथम संगीति कहाँ हुई थी बेटा? राजगृह में हुई थी, आपको लिखवाया है। देखिए, अशोक के शासनकाल में कौन सी बौद्ध संगीति हुई थी? अशोक के शासनकाल में तीसरी बौद्ध संगीति हुई थी। कौन सी बौद्ध संगीति हुई थी? तीसरी। बौद्ध धर्म की तीसरी संगीति का अध्यक्ष कौन था? बौद्ध धर्म की तीसरी संगीति का अध्यक्ष था मोंगलीपुत्त तिस्स। याद रखना है, ये वाला क्वेश्चन शायद अपन ने अध्यक्ष के नहीं लिखाया था, तो ध्यान रखें। पहली के ये थे अध्यक्ष, पहली समिति के जो पहली संगीति हुई थी उसके अध्यक्ष कौन थे? महाकश्यप। दूसरी संगीति हुई थी उसके अध्यक्ष कौन थे? दूसरी संगीति हुई थी उसके अध्यक्ष साप कमीर थे। तीसरी संगीति के ये थे। और चौथी संगीति के कौन से थे अध्यक्ष? चौथी संगीति हुई थी उसके अध्यक्ष वसुमित्र थे। बेटा ये अपन ने चारों अध्यक्षों के बारे में बता दिया। जो चार संगीति हुई थी उसमें पहली संगीति के अध्यक्ष महाकश्यप थे, दूसरी के साप कमीर थे, तीसरे के मोंगलीपुत्र तिस्स थे और चौथी के वसुमित्र। महावीर स्वामी की मृत्यु कब हुई थी? महावीर स्वामी की मृत्यु कब हुई थी? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में महावीर स्वामी की मृत्यु हुई थी।
फोर एटी थ्री ईसा पूर्व में। किस संगीति में बौद्ध धर्म दो भागों में बट गया था? किस संगीति में बौद्ध धर्म दो भागों में बट गया था? चतुर्थ बौद्ध संगीति में बौद्ध धर्म दो भागों में बट गया था, ये आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन बेटा, बुद्ध ने अपने जीवन के सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए थे? सर्वाधिक उपदेश बुद्ध ने अपने जीवन के कहाँ दिए थे? देखिए आपको लिखाया था, बुद्ध ने अपने जीवन के सर्वाधिक उपदेश दिए थे श्रावस्ती में। श्रावस्ती में। सिद्धार्थ के प्रथम गुरु कौन थे? सिद्धार्थ मतलब गौतम बुद्ध के प्रथम गुरु कौन थे? अलार कलाम थे गौतम बुद्ध के प्रथम गुरु। बौद्ध धर्म के ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? उनकी मौसी महाप्रजापति गौतमी। उनकी सौतेली माँ थी महाप्रजापति गौतमी। बुद्ध में के गृह त्याग का प्रतीक क्या है? बताया था आपको, घोड़े पर बैठकर तब जा रहे थे बाहर घूमने के लिए, तब उन्होंने चार ऐसे दृश्य देखे थे जिसके कारण उनका गृह त्यागा था उन्होंने। तो बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक है घोड़ा। जातक किस धर्म का पवित्र ग्रंथ है? बौद्धों का। जातक में क्या है, बुद्ध से रिलेटेड उनकी घटनाएँ बताई गई हैं, उनके पूर्व जन्मों के बारे में बताया गया है कि वो पूर्व जन्म में जातक उनकी घटना, यानी पूर्व जन्म के बारे में उनके जो पूर्व जन्म हुए हैं उनकी कहानियाँ बताई गई हैं जातक में, ठीक है। तो किसका है ये? बौद्धों का है जातक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, कौन सी गुफाएँ बौद्ध धर्म, हिंदू धर्म और जैन धर्म की धार्मिक कला का मिश्रण है? नहीं, जिसमें ऐसी कौन सी गुफा है जिसमें तीनों के बारे में बताया गया है? तो बेटा वो एलोरा की गुफाएँ हैं। किसकी गुफाएँ हैं? एलोरा की गुफाओं में तीनों के बारे में बताया गया है। कहाँ है ये? महाराष्ट्र में है, औरंगाबाद में, मालूम होना चाहिए आपको। शून्यता का सिद्धांत किसने दिया था? शून्यता का सिद्धांत दिया था नागार्जुन ने। एशिया का प्रकाश किसे कहा जाता है? ईसा मसीह, पैगंबर मोहम्मद, महावीर स्वामी, गौतम बुद्ध। आपको मालूम होना चाहिए एशिया का प्रकाश किसे कहा जाता है? गौतम बुद्ध को कहा जाता है। निरंजना नदी के तट पर कौन सा स्थल स्थित है? आपको याद करिए, निरंजना नदी के तट पर उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी और वो उस स्थल में कौन सा स्थल है? बोध गया है, ठीक है। बिहार में कौन सा स्थान गौतम बुद्ध से संबंधित नहीं है? सारनाथ संबंधित है, बोध गया संबंधित है, कुशीनगर संबंधित है, पावापुरी नहीं है। पावापुरी में किसकी मृत्यु हुई थी? पावापुरी में महावीर स्वामी की मृत्यु हुई थी। ये गौतम बुद्ध से संबंधित नहीं है। भगवान बुद्ध के पुत्र का नाम क्या था? भगवान बुद्ध के पुत्र का नाम था राहुल। मालूम होना चाहिए। बुद्ध द्वारा भिक्षुणी के रूप में स्त्रियों के प्रवेश की अनुमति किसके आग्रह पर दी गई थी? बुद्ध ने भिक्षुणी के रूप में स्त्रियों के लिए प्रवेश की अनुमति किसके आग्रह पर दी गई थी? अपने प्रिय शिष्य आनंद के कहने पर।
उनके चचेरा भाई भी था आनंद। भरहुत किससे संबंधित है? भरहुत बेटा बौद्ध धर्म से संबंधित है, ये मालूम होना चाहिए। भरहुत कहाँ है? एमपी में है, सतना जिले में। कहाँ है? सतना जिले में, एमपी में है। यहाँ बौद्ध के बारे में पुरानी बौद्ध स्मृतियों का उल्लेख है, पूरा पुरानी बौद्ध स्मृतियाँ बताई गई हैं इसमें, ठीक है। महाबोधि मंदिर या महान जागृति मंदिर कहाँ स्थित है? ये बिहार में स्थित है। अजंता की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? सभी को मालूम मालूम होना चाहिए आपको बेटा, अजंता की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? महाराष्ट्र में स्थित हैं। तो आज अपन ने बेटा बौद्ध धर्म से रिलेटेड 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ किए। आशा करता हूँ बेटा आपको सभी को ये अच्छे लगे होंगे। अगर अच्छे लगे हैं तो चैनल को अपने लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, और अगर उसमें कोई समस्या हो तो मुझे नीचे बताएं कमेंट्स में। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो अपन उस प्रॉब्लम को दूर करने की कोशिश करेंगे बेटा, ठीक है। तो आज बौद्ध धर्म के MCQ के 25 क्वेश्चंस आप नोट कर लीजिए कॉपी में, ठीक है। इससे पहले इसका बेसिक नोट कर लीजिए। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत। आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें।